आ गए भाई साहब, आ गए Smart cube लेकर। इस दुनिया का सबसे बेहतरीन Smart cube माना जाता है इसे, gan i3। और ये गैन का I think आखिरी Smart cube है, मतलब जो उसने रिलीज़ किया अब तक यही है सबसे लेटेस्ट, आप लोग कह सकते हो, आ, कह नहीं सकते बल्कि यही है जहाँ तक आ, मेरा नॉलेज है भाई। और आज की वीडियो में इसको अनबॉक्स करेंगे, इस पर कुछ टेस्ट सॉल्व करेंगे, इसको ट्राई करेंगे कि हमें ठीक वाला मिला भी है कि हम लूटे जा चुके हैं। तो भाई सबसे पहले तो इसके फोकस का अजाब ख़त्म करेंगे और इसको अनबॉक्स करेंगे भाई। आ, ओ भाई यार, ये शीट इतनी सेटिस्फाइंग है उतारना। आ, मेरा ख्याल से आईफोन को भी अनबॉक्स करना इतना या उसकी शीट उतारना इतना सेटिस्फाइंग नहीं होगा। मतलब मैं, मैं इस चीज़ को फील कर रहा हूँ अभी। ओ भाई लेवल हो गया भाई। भाई यार ये बैकग्राउंड नॉइज़ को ना इग्नोर करना, ये बहुत लेट नाइट, हालांकि मैं अभी शूट कर रहा हूँ फिर भी ये सब कुछ हो रहा है। मतलब बहुत लेट नाइट तो नहीं, लेकिन अभी काफ़ी रात हुई हुई है, मतलब नौ नौ दस बजे के आसपास का टाइम है। और फाइनली ओह यार ये बैग का कलर मुझे सबसे पहले मुझे इस चीज़ ने अट्रैक्ट किया है। ये बैग का कलर जो है जेट ब्लैक, क्या कलर है मुझे नहीं पता, लेकिन इसके अंदर हम फ़िलहाल आर एस थ्री एम, ओह भाई यार सब जानते हैं। और कार्ड्स की भी I think कोई ज़रूरत नहीं है फ़िलहाल। मेन चीज़ है क्यूब, उसको अभी साइड पे रखते हैं। आ, ये है इनका चार्जर। यार ये चार्जर कितना क्यूट है। ओह ये अंदर ठीक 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 ठीक, इसके ऊपर हम क्यूब रखते हैं और ये टाइप सी का चार्जर है। जब हम इसके साथ इसको मतलब इसके ऊपर रखते हैं तो ये चार्ज होने लग जाता है। और इसके अंदर क्या है भाई, ये क्या टेंशन है भाई। अच्छा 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 अच्छा, हमें साथ ये सबसे सबसे बेहतरीन चीज़ है जो हमें साथ एक आ, इसकी डाटा केबल कहेंगे, क्या कहेंगे, केबल देखने को मिल गई है। ये एक बहुत अच्छी चीज़ है। और ओहो इसके एडजस्टमेंट सिस्टम से मुझे हमेशा से नफ़रत है, इनको मैं कभी भी ट्राई नहीं करने वाला जहाँ तक मुझे याद पड़ता है। और इसके अंदर और भी हैं भाई, और भी स्प्रिंग सेट्स हैं। और ये I think इसका यूज़र मैनुअल है जिसकी हमें I think ना ही ज़रूरत पड़े तो अच्छा है। और ये इसके साथ जो स्क्रू ड्राइवर मिलता है वो है, वो भाई जिस तरह मैंने उतारा मुझे लगता है आ, नहीं भाई वो ठीक ठाक है। खैर इस सब को यहाँ से दफ़ा करते हैं और हमारी मेन चीज़ है क्यूब, उसकी बात करते हैं। यार क्यूब की तरफ जाने से पहले मुझे ये चीज़ बहुत अट्रैक्ट कर रही है, इसका इसका मटेरियल बहुत बहुत ज़बरदस्त है। खैर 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 बहुत हो गई। आ, हमने मेन चीज़ तो क्यूब ही है ना आज आके। इसके ऊपर क्या कुछ लिखा हुआ है भाई? Do not change the centre piece of each side to avoid recognition failure of the cube. ठीक है भाई। ओह भाई यार इसकी ये जो ये शीट है इसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। मतलब भाई अगर पैसा लगा है तो हमें आ, उस हिसाब की चीज़ भी मिली है। और I think अब मुझे फर्स्ट टर्न्स करके देख लेने चाहिए। ओह ओ भाई इसकी लाइट ब्लिंक कर रही है। ओ भाई आई थिंक ये, अ, स्टार्ट हो गया भाई। यार इसकी टर्निंग बहुत ज़बरदस्त है। एच पम, ओ भाई ई पम, और भाई ये तो मुझे गैन इलेवन एम प्रो से भी बेहतर लग रहा है फ़िलहाल। <laughs> फर्स्ट इंप्रेशंस की बात की जाए तो। हम्म, अच्छा मैग्नेट्स को हम एडजस्ट कर सकते हैं इनकी स्ट्रेंथ को, अ, ये बहुत अच्छी चीज़ लगी मुझे। और सेंटर नहीं भाई, सेंटर कैप्स को नहीं निकालेंगे हम। यार मुझे यकीन मानो दिल ही नहीं कर रहा कि मैं इसको इसकी एप्लीकेशन के साथ कनेक्ट करूं, लेकिन करना तो है भाई। तो हम, अ, अंदर ला रहे हैं अपनी मेन, अ, मोबाइल को। यार ये इग्नोर करना भी फ़िलहाल, अ, रिकॉर्डिंग हो, जो तुम लोग सुन रहे हो आवाज़ वो इसी पे ही रिकॉर्ड हो रहा है। और आई थिंक हमें ये सब कुछ सेटअप कर लेना चाहिए। यहाँ पे डिवाइसेस लिखा हुआ, मैं फ़िलहाल इस पे क्लिक कर रहा हूँ। अ, सर्च अगेन करते हैं, नो अवेलेबल डिवाइसेस। भाई ये क्या है? हाँ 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 हाँ, gan i3 seven K eight क्या है भाई, मुझे नहीं पता भाई। कनेक्ट करते हैं, कनेक्ट। काफ़ी टाइम की मेहनत के बाद इसको हमने कनेक्ट कर लिया है और डिसकनेक्ट लिखा रहा है, यानी कि ये कनेक्ट हो चुका है। मुझे कोई आइडिया नहीं, आज से पहले मैंने ये एप्लीकेशन नहीं चलाई। इस एप्लीकेशन का नाम है क्यूब स्टेशन और मैंने आज ही इंस्टॉल की है। आई थिंक मुझे सबसे पहले ट्रेनिंग में जाना चाहिए क्योंकि मुझे यहाँ पे यही नज़र आ रहा है। अ, टाइम, टाइमर अभी हम सेलेक्ट करते हैं, मुझे नहीं पता मैं क्या करने जा रहा हूँ। और यार इसका, इसको पढ़ने का टाइम नहीं है हमारे पास। स्क्रैम्बल, स्क्रैम्बल हमें मिला है। अ, ओ, ओ भाई ये मूव्स को ट्रैक कर रहा है जैसा जैसा मैं मूव कर रहा हूँ। अभी रेड है सामने, अब मैं ब्लू ले आऊँगा। ओ भाई, ओ हाँ हाँ हाँ। और इसकी, इसको हम यहाँ से क्या, नहीं भाई नहीं, खैर हम स्क्रैम्बल को शुरू करते हैं। ओ भाई यार ये B to U prime F R prime और अच्छा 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 शुरू हो गया भाई वो, उसको क्या कहते हैं यार, इंस्पेक्शन का टाइम। आई होप तुम लोग यार, अब ये फोकस का मसला मुझे नहीं पता, तुम लोग ऐसे बर्दाश्त कर लो। और मैं स्टार्ट करने लगा हूँ। अ, ये इतनी क्यों भाई कंफ्यूजन है क्या अभी स्क्रैम्बलिंग, यार ये क्या चल रहा है सब कुछ, ये क्या था? लो भाई B two D two L two B two U ना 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 U B two D two B two U prime L F D B R two U. क्या मैं किसी भी वक्त शुरू कर सकता हूँ? आ, ठीक है, start timing by turning any side और काउंटडाउन इज ओवर। पहले पता नहीं क्यों नहीं था हुआ, शायद वो फर्स्ट, फर्स्ट ट्राई थी हमारी इसलिए। आ, भाई अब थोड़ा इंस्पेक्ट टाइप का कुछ कर लें, बेहतर यही है हमारे लिए। आ, कोशिश तो की है इंस्पेक्शन की, लेकिन कुछ हो नहीं सका क्योंकि ओ यार ये क्या बकवास है। क्रॉस पे अब लगा है एक सेकंड, एफ ट्वेल्व पे seven seconds, O L L पे one second, two seconds P L L पे, टी पी एस अब मूव्स फिफ्टी सिक्स थे। एक last try, B D prime L two D B L two U B prime D prime R two U F U prime, ये नीचे भी लिखे हुए थे, ये मैंने अब देखे। यार बहुत सी चीज़ें अभी सीखना बाकी हैं इस, इस Puzzle में, मैं सही बता रहा हूँ। ओह भाई यही देखना रह गया था। दोबारा मैं सब, मुझे एक अच्छा सॉल्व चाहिए यार। मैं बहुत देर तक ट्राई करता रहा कि यार कोई अच्छा सॉल्व आ जाए, कोई अच्छा सॉल्व आ जाए, बट शायद किस्मत ही ख़राब थी। यहाँ पे मैं टाइम लैप्स, अ, पे वीडियो नहीं, मतलब फास्ट कर दिया वीडियो को और सोचा वॉइस ओवर करूँ। मुझे बताना, अ, जब मैं वॉइस ओवर कर रहा हूँ मैं सोच रहा हूँ कि इसका रिव्यू मैं बनाऊँ कि ना बनाऊँ। तुम लोग वैसे बता सकते हो अगर इसका रिव्यू डिटेल में चाहिए, अ, मैं ज़रूर बनाऊँगा और तुम लोगों को cube station app भी तुम लोगों को समझा दूंगा कि भाई cube station app को तुम लोगों ने कैसे यूज़ करना है, कैसे कनेक्ट करना है ये क्यूब अपनी एप्लीकेशन के साथ, E T C, E T C. लेकिन यार मैं, मैं बहुत कोशिश की कि यार कोई एक ही अच्छा सॉल्व आ जाए, बट वो ना कैमरा आगे लगा होता है और एंगल भी बड़ा अजीब सा होता है और मतलब कैमरे से देखकर आपको सॉल्व करना पड़ता है, तो नहीं था यार पॉसिबल। और इसके बाद एक आखिरी सॉल्व रह गया। यार कसम से ये लास्ट ट्राई, लास्ट ट्राई करने लगा हूँ और यहाँ पे जो होगा हो जाए। ये, अ, वीडियो में सिर्फ हमने अनबॉक्सिंग करने थे या कुछ फर्स्ट इंप्रेशन टाइप का, अ, इस पे एक डिटेल वीडियो आएगी रिव्यू की, जो अगली वीडियो होगी या आने वाली वीडियोस में से कोई। लेकिन ये सॉल्व अच्छा होना ही चाहिए।
एटलीस्ट पहलों से बेहतर था। और इसी के साथ आज की वीडियो को कर रहे हैं हम ख़त्म। इस पे डिटेल वीडियो आएगा तो तुम लोग अभी मतलब तैयार रहना उस वीडियो के लिए, हम बहुत डिटेल में बात करने वाले। ओ यार, इससे क्यूट चीज़ क्या हो सकती है। खैर गुड बाय यार, सब्सक्राइब कर जाना और ऐसा मज़ीद क्रेजी स्टफ देखने के लिए मेरा चैनल विजिट करो और अभी सब्सक्राइब करो, सब्सक्राइब यार।